30 इसमें आपसे पूछा है उसने कि COH ग्रुप किसमें प्रेजेंट होंगे यह वैसे इन्फर्मेटिल क्वेशन है इन्फर्मेशन है लेकिन यह वैसे भी बहुत आसान है क्योंकि पिक्रिक एसेड और एस्प्रिन हर बच्चा नगबग सबको पता होता है तो यहां पर पिक्रिक एसेड के बारे में आप देखते हैं तो यह 2,4,6 ट्राइनाइट्रो फिनॉल है इसमें COH ग्रुप नहीं होता तो यह कैंसल हो गया बार्बिट्यूरिक एसेड है यह बनता है जब आप यूरिया की रियेक्शन कराते हैं क्लेंजर एस्टर कंडनसेशन में इस तरीके के एक्जांपल आपको मिलेंगे उसमें आपको बार्बिट्यूरिक एसेड मिलता है आप चाहें तो इसका टॉटोपराइजेशन करा दें अरोमेटिक बना दें आपको पता चल जाता है तो सीधे यह आंसर है क्योंकि एसका नाम है वैसे acetyl salicylic acid तो इसका आंसर आता है D